हेलो फ्रेंज आज हम बनाते है डायेट वेचिटेबल सूप जो हम डायेट में भी पी सकते हैं और रेगिलर्ली भी हम उसको पी सकते हैं अभी मैंने इसमें टॉमेटों, कैरोट और बीट टीनों को छोटा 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 चॉप करके फुकर में बॉइल कर दिया है फॉर दे फोर तुफाइज सीटीज अब हम उसको ग्राइंड करेंगे हम इसको अभी अच्छे से चान लेंगे और उसका जो वेजिटेबल का पल्प है वो पूरा सूप में चला जाए तब तक हम उसको चानेंगे अच्छी तरक से उसका पल्प निकालके अब उसको स्लो फ्लेंटे बॉल करने के लिए रख दिया है जब तक यह बॉल होता है तब तक मैं इसमें डालने वाले इंग्रिडेंस के बारे में बताती हूं इसमें ब्लैक पेपर जाएगा जिसको बोलते हैं मरी पावडर बाद म इसमें आप कुछ भी एड़ कर सकते हैं ब्रॉकली या फिर ओनियन कुछ भी लेकिन अभी मैंने डिया है कॉन बटाना और बीट इसमें शुगर है यह डायट सूप है इसलिए मैंने थोड़ी से शुगर ली है तो रिमूव दे टैंगी टेस्ट आप दे सूप पर अगर जाते हैं तो इसको एक चमच और सुगर डालके भी उसको हम उसको पका सकते हैं हम अच्छे से हिलाएंगे उसकी बाद हम उसमें थोड़ा सा नमक हाफ अटी स्पून मरी पाउडर जो की हम बोलते हैं उसको ब्लैक पेपर और वन स्पून ओफ शुगर उसको हम शुगर को जैसे मैंने पहले बोला हो इसको कम्रिया जादा हम कर सकते हैं ऐस पर योर डायर चाट उसके बाद हम उसमें सब वेजिटिबस डालेंगे जो उसको हम अल्ली सेज में ही डाल रहे हैं क्योंकि वो अंदर बॉल होके अच्छे से पप जाएंगे और इसको हम अब थोड़ी देर के लिए अच्छी तरह से बॉल होने लेंगे अब यह सूप बॉल हो चुका है अब हम इसको सर्विंग बॉल में ले लेंगे और इसको सर्व करेंगे और यह हमारा वेजिटेबल डाय सूप रेड़ी है